हेलो, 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 माई डियर स्टुडेंट्स, मेरे प्यारे बच्चों, क्लास 11 केमिस्ट्री, सिलेवस के मैं बात कर रहा हूँ, 2021 and 22 सेशन के लिए, जो जेंगेज हैं हमारे सिलेवस में, इस सेशन के लिए, तो बहुत सारे स्टुडेंट्स का मेरे पास फोन आया, मैसेज आया कि सर क्या डिलीटेड है, क्या पढ़ना है, वो तो है, लेकिन डिलीटेड क्या है, वो हमारे पास नहीं है, बहुत प्रोब्लम हो रही है, NCRT बुक में देखने के लिए क्या डिलीटेड है, कौन सा टॉपिक है, थोड़ी सी पेचीदा है, गुमाओदार है, बट उसको मैंने काफी सिंपल करके मैं आपको समझा रहा हूँ, आप इसे इध्यान से समझने की कोशिश कीजिए, तो यह केमिस्ट्री है, क्लास 11 थी, केमिस्ट्री क्लास 11, तो होता क्या था, पहले, पहले का अभी भी वही है, उसको कैसे चेंज किया है, इस बार CBSC Board ने, यह पूरा syllabus है term 1 का, term 1 में जो exam number में होगा, उस term 1 का यह 7th chapter है, पहले होता था कि theory 70 marks का final exam में आएगा, और practical आपका 30 marks का आएगा, total 600 marks का होगा, अब क्या कर दिया है, यह यह पूरा part को दो term में कर दिया है, term 1, term 1 और term 2, दो part में कर दिया, term 1 में theory यह 70 के जगए पर 35 है, और practical 30 के जगए पर 15 है, 35 नमबर का theory हो गया, 35 marks का theory और 15 marks का practical, 50 marks का आपको term 1 का exam लिया जाएगा, जिसमें theory का 35 लिया जाएगा, और 15 का practical exam लिया जाएगा, इसमें हम बताएंगे कैसे कैसे करना है, आपको क्या करना है, आगे बताएंगे, तो total आपका 50 marks का हो गया, यानि जो theory का exam है, 35 marks का term 1 में, और theory का exam 35 marks का term 2 में, यानि ये 70 हो गया, 70 यहाँ पे हो गया, अब 30 नमबर में क्या है, 15 नमबर का term 1 में, practical, और 15 नमबर का term 2 में, 30 हो गया, तो यह 100 हो गया, अब यह क्या किया, पचास नमबर आपको term 1 हो गया, और 50 नमबर term 2 हो गया, term 1 जो final exam नॉम्बर में होगा, और term 2 जो final exam February होगा, अब कुछ आते हैं chapter की बात, आप यहाँ पर मैंने आइसे ही बता दिया है, some basic concept of chemistry 5 marks, structure of atom 6 marks, classification of element 4 marks, chemical warning 6 marks, detox reaction 3 marks, hydrogen 2 marks, organic chemistry some basic principle technique 9 marks, total आपको 35 marks का यह बन गया concept, अब यह जो syllabus है, यह बोर्ट द्वारा निर्धारित जो आपको मिला है, यह है कि यही topic से question पूछेगा, पूछा जाएगा आपको, तो एक्जाम में question यह सारी topic का आपको पढ़ना है अच्छे से, और deleted क्या है, यह आना चाहिए, कि deleted है क्या, कई सारे बच्चों का सवाल है कि deleted क्या है, तो यह मैंने, मैं आपको deleted लिखा हूँ, तो NCRT में, NCRT में, जो topic है, topic number है, तो NCRT के according 1.2, 1.3, 1.4, 1.5, 1.6, यह deleted है, यह तो आने वाला है, यह तो आने वाला है, लेकिन यह deleted है, यह revised syllabus है, यह revised syllabus है, यह deleted है, यह मैंने जो deleted है, NCRT, बुक सबके पास है, यह topic आप नहीं पढ़ेंगे, मैं topic number लिख दिया हूँ, अब topic मैं लिख रहा हूँ, nature of matter है, पहला topic, properties of matter है, and their measurement है, uncertainty in measurement है, law of chemical combination है, dalton's atomic theory है, concept of elements है, atoms and molecules, यह है, जो नहीं पढ़ना है, यह deleted है, यह part जो मैं लिखा हूँ, अपने pain से, यह नहीं पढ़ना है, और जो यह लिखा हुआ है पहले से, तो यह पढ़ना है, ठीक है, clear, chapter 1 की बाद clear हो गई, अब आएए बटा, next, chapter 2, तो इसके पहले previous में, यह chapter 1 है, अब next में हम आते हैं, यह chapter 2 है, यह chapter 3 है, यह chapter 4 है, अब इस 2 में structure of atom, सबसे बड़ा chapter है, structures of atom, क्या पढ़ना है, तो यह जो, यह जो part है, यह CBC द्वारा revised syllabus है, revised, ठीक है, NCRD में, यह सारे topic पढ़ना है, और जो हट गया, deleted है, वो मैंने यहाँ पे लिख दिया है, structures of atom में क्या नहीं पढ़ना है, तो 2.12 topic, and 2.2 नहीं पढ़ना है, यह, जबकि इसके अंदर बहुत तरह topic है, अब जैसे topic क्या है 2.1 में, discovery of electron, photon, neutron, यह सारदर्दी खतम, यह नहीं पढ़ना है, यह deleted part है सार, atomic number का definition, इसी में mass number, यहाँ पे mass number में लिख दे रहा है, mass number नहीं पढ़ना है, isotopes, isobars, JJ Thompson model of atom and its limitation, Rutherford's model and its limitation, मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ clear मैंने लिख दिया है, asbest कर दिया कि आप लोगो क्या नहीं पढ़ना है, कहीं पर नहीं मिलेगा, इसलिए मैं आपको यह video बना कर group में डाल रहा हूं, ताकि आप लोगों को पता चले कि हमें पढ़ना क्या है और क्या नहीं पढ़ना है, तो यह पढ़ना है और यह नहीं पढ़ना है, यह deleted part अब आए चैप्टर 3rd classification of elements and properties चैप्टर 3rd में classification of elements इस चैप्टर में नहीं पढ़ना है 3.1 नहीं पढ़ना है, 3.2 नहीं पढ़ना है इसका मतलब significance of classification नहीं पढ़ना है brief history of development of the periodic table नहीं पढ़ना है यह नहीं पढ़ना है, यह नहीं पढ़ना है यह पढ़ना ही नहीं तो 3.1, 3.2 यह सारी चीज significance brief history, वही brief history का मतलब है वही वार जो पुरानी बात है अब जो running में जो आज की डेट में चल रहा है वही पढ़ना है अब आज की डेट में जैसे modern periodic law यही आज की टेबल आज की डेट में हम लोग यही periodic table पढ़ना है और इसका periodic trends पढ़ना है क्या-क्या increase होता है, decrease होता है हमारे periodic table में, group में, period में यह पढ़ना है और यही से पढ़ना है और यही से पढ़ना है और यही से मैंने पढ़ना भी है आपको आपको चिंता करने ही कोई बात नहीं है लेकिन बहुत सारे student का message आ रहाता है कि सब deleted part, deleted part इसलिए मैं यह मजबूरी में यह आपको मैं वीडियो बनाकर डाल रहा हूँ आप इसको अच्छे से ध्यान से देखेंगे, सुनेंगे, समझेंगे, फिर भी कोई problem हो तो आप मेरे से contact करेंगे, बात करेंगे chemical bonding, chapter 4 में आईए, chemical bonding and molecular structure बैटा इसमें सारे topic पढ़ना है, इसमें कोई topic deleted नहीं है तो दिमाग से ये बातें निकाल दीजी, मैं यहाँ लिखा हूँ no any topic deleted, कोई topic deleted नहीं है, यानि chemical bonding में आपको सारे topic पढ़ना है all topic, all topic, all topic, all topic, सारे topic पढ़ना है, जितने हमारे NCRAT में सारे topic है, पूरा पढ़ना है तो यह chemical bonding हो गया, अब आईए next redox reaction, redox reaction यह NCRAT second book में NCRAT second book में यह chapter मिलेगा आपको और इसके पहले जो भी जितने chapter आपकोण है, NCRAT first book में मिलेगा यह NCRAT second book में है, term one का ही सिले बस यह दे दिया है, redox reaction अब redox reaction में कोई topic deleted नहीं है, मैंने यहाँ clear लिख दिया है, आपको कोई doubt नहीं होना चाहिए, no any topic deleted clear, no any topic deleted इस तरह से hydrogen में आईए, hydrogen chapter है, second book में ही है यह लगभा गया है, unit 9 है, यह unit 10 है ठीक है, और 11 हो गया S block, 12 हो गया P block और यह 13 हो गया, आपका और गयने के बसक्राइब तो यह 9 unit 9, अतलब NCRT is second book का दूसरा chapter, that is 9 chapter फर्स्ट book का 7 chapter है, और 7 chapter इसमें है तो यह देखिए, redox reaction में यह पढ़ना है और कोई deleted topic नहीं है, यानि redox reaction complete है इसमें कोई deleted part नहीं है clear? hydrogen chapter, hydrogen में deleted है hydrogen में deleted है topic 9.3, 9.4, 9.7 यह deleted part hydrogen यानि topic भी हम लिख दिया है इसे लिए कि दिकत नहीं preparation, properties and usage of dihydrogen इसके बाद topic आपको नहीं पढ़ना है hydrogen peroxide यह 9.7 है, hydrogen peroxide इसमें preparation, reaction and structure and use नहीं पढ़ना है यह नहीं पढ़ना है यह class 12 के लिए आपका यह root है ठीक है, यह 12.8 हो गया, qualitative analysis 12.9 हो गया, और quantitative analysis यह 12.10 हो गया, यह नहीं पढ़ना है तो यह deleted part है आपका NCRT का और यह part सभी पढ़ना है, revise syllabus है, यह पढ़ना है, यह नहीं पढ़ना है, जो पेल से लिखा गया है, नहीं पढ़ना है, इसके बाद आईए, last practical, practical आपका 15 नंबर का है, 15 marks की practical है, तो मैं ऐसे आपको volumatic analysis है, यह मेरे द्वारा, आपके पास यह written soft copy भी हम देंगे, hard copy भी देंगे, जदी school में आया, offline है तो, तो यह volumatic analysis experiment भी कराएंगे, lab manual, यह lab manual में लिखना है आपको practical, lab manual में लिखवाय जाएगा, और experiment करवाय जाएगा, volumatic analysis, content back assessment, और class record and viva, 5 नंबर, यह total आपका 8, 2, 10, 7, 5, 15, 15 नंबर का practical होगा, right, term one के लिए, तो यह रहा term one का syllabus, आपको मैंने आज के video में term one का syllabus, मैंने आपको समझा दिया, यह theory complete room से 35 marks का chapter सारा discuss कर लिए, और practical 15 नंबर का आपको बता दिया, यह total 50 नंबर का exam है, तो theory वाला paper 35 marks का आपको दिया जाएगा, और practical का exam जो होगा, 15 marks का exam होगा, ठीक है, तो आज की class और आज का syllabus class 11th chemistry का syllabus 2021-22 batch के लिए, मैं आपको इस video में समझाया हूँ, इस तरह से term 2 का अगले वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा, और वहाँ पर आप concentrate उकर के देखेंगे, खुछी तीन में जल्दी ही हम second video भी डालेंगे, syllabus का, जिससे आपको कोई doubt नहीं हो, ठीक है बेटा, ठीक है, तो चलिए अगले वीडियो का इंतजार करेंगे, term 2 के लिए, धन्यवाद, और last में मैं एक चीज काना चाहूंगा, कि subscribe करना और like करना नहीं भूलेंगे, धन्यवाद.